Super speciality hospital में जो MRI machine इंस्टॉल होने वाली थी, जिसके लिए बाज़ाब्ता एक कमरे को तैयार किया गया, अब वो मशीन Super speciality hospital में नहीं लगेगी। 2017 में प्रपोजल मूव किया गया था कि 1.5 टेस्ला की MRI machine जो है उसकी ज़रूरत Super speciality hospital में है। उसके लिए सैंक्शन भी दिया गया और मेडिकल सप्लाईज कॉरपोरेशन को ये कहा गया क्या आप एक आप एक MRI machine जो है वो Super speciality hospital के लिए प्रोक्योर करें। 6 करोड़ 50 लाख रुपए जो है वो सैंक्शन किए गए इस MRI machine की प्रोक्योरमेंट के लिए और एक कमरा भी तैयार किया इस MRI machine को Super speciality hospital में इंस्टॉल करने के लिए। ये वो कमरा है Super speciality hospital में जहां पर MRI machine को इंस्टॉल होना था। आप देख सकते हैं कि मुकम्मल तौर पर इस कमरे को रेडी किया गया है ताकि यहाँ पर MRI machine इंस्टॉल हो सके। आखिर अगर MRI machine को Super speciality hospital में इंस्टॉल नहीं करना था तो फिर लाखों रुपए टैक्स पेयर्स मनी खर्च करने की ज़रूरत क्या थी इस कमरे को रेडी करने के लिए? अब ये मशीन जो है ये GMC Jammu में लगेगी। जब इस बारे में हमने HOD radio diagnosis doctor Narendra Sharma से बात की तो उनका ये कहना था कि ये वो सेम MRI machine नहीं है जिसका प्रपोजल जो है Super speciality hospital के लिए मूव किया गया था, बल्कि 2018 में adviser K Vijay Kumar, finance commissioner health Atal Dulloo, उस समय की जीएमसी की प्रिंसिपल और उसके अलावा बाकी एडमिनिस्ट्रेटर्स ने मिलकर एक मीटिंग कंडक्ट की और उस मीटिंग में ये डिसाइड किया गया कि 3 टेस्ला की MRI machine जो है वो GMC Jammu में इंस्टॉल की जाएगी। इसके कई कारण थे। एक कारण ये भी था कि जो ऑलरेडी MRI machine GMC Jammu में इंस्टॉल थी वो लगभग 20 साल पहले इंस्टॉल की गई थी, यानी कि 2000 में उसे इंस्टॉल किया गया था। अब 20 साल बाद radio diagnosis department के एचओडी का ये कहना था कि एक साल पहले वो मशीन जो है वो लगभग डेड हो चुकी थी, उस पर 3.5 करोड़ रुपए लगाकर उसे वापस से वायबल बनाया गया और अभी भी ये नहीं मालूम कि वो एक साल बाद उसकी हालत क्या होगी। ऐसे में क्योंकि GMC Jammu एक प्रीमियर हेल्थ केयर फैसिलिटी है, इसीलिए यहाँ पर जो है MRI machine की ज़रूरत ज़्यादा है। उनका ये भी कहना था कि रेडियो डायग्नोस्टिक्स डिपार्टमेंट जो है वो GMC Jammu में ही है, इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि MRI machine जो है वो GMC Jammu में लगे। साथ ही में उनका ये भी कहना था कि जो मीटिंग में डिसाइड हुआ, मीटिंग में एयरमार्क कर दी गई थी एक जगह जो कि मेडिकल रिकॉर्ड रूम था उस समय में, क्योंकि जो MRI machine है वो फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर पर नहीं लगती, इसलिए ग्राउंड फ्लोर पे एक जगह जो है वो तैनात कर दी गई थी GMC Jammu में, जहां पर ये MRI machine लगती। इसी के चलते जो है मेडिकल सप्लाईज कॉरपोरेशन को कहा गया कि 3 टेस्ला की MRI machine as compare to 1.5 Tesla की MRI machine जो कि सुपर स्पेशलिटी में लगनी थी, 3 टेस्ला की MRI machine जो है वो प्रोक्योर की जाए और उसे GMC Jammu में इंस्टॉल की जाए। उसके लिए जो है टेंडर्स फ्लोट किए जाएं। साथ ही में इस मामले में जब हमने प्रिंसिपल जीएमसी से बात करने की कोशिश की, उनसे ये जानने की कोशिश की कि आखिर अब Super speciality hospital में क्या MRI machine की ज़रूरत नहीं है, या फिर कोई और कारण है जिसकी वजह से GMC Jammu में जो है ये MRI की मशीन लग रही, अ, लगने वाली है। तो उनका ये कहना था कि अभी तक भी डिसाइडेड नहीं है कि ये मशीन जो है वो लगेगी कहाँ पर। उनका ये कहना था कि टेक्निकल टीम आएगी, फिजिबिलिटी चेक करेगी, उसके बाद एचओडी radio diagnosis department साथ ही में जो बाकी एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं उनसे बात करके ये डिसाइड किया जाएगा कि आखिर इस MRI machine को इंस्टॉल कहाँ पर करना है। लेकिन, अ, सवाल आखिर में यही बनता है कि अगर Super speciality hospital में इस मशीन की ज़रूरत नहीं थी तो फिर आखिर प्रपोजल मूव क्यों किया गया? अगर ज़रूरत 2017 में थी तो आज ऐसा क्या बदलाव आया है कि अब Super speciality hospital में MRI machine जो है उसकी ज़रूरत नहीं है? वहीं दूसरी ओर ये भी समझना ज़रूरी है कि आखिर वो कमरा जो तैयार करके रखा हुआ है Super speciality hospital में MRI machine के लिए, वो कमरा तैयार करके क्यों रखा गया है? वहीं दूसरी ओर GMC Jammu क- में क्योंकि रेडियो डायग्नोसिस के एचओडी का ये कहना है कि GMC Jammu में भी ज़रूरत है MRI machine की, जो ऑलरेडी MRI machine वहाँ पर इंस्टॉल्ड है उसके बारे में अभी भी श्योरिटी नहीं है कि वो ज़्यादा देर तक चल पाएगी या नहीं चल पाएगी। तो आखिर GMC Jammu ने पहले प्रपोजल मूव क्यों नहीं किया वहाँ पर एक MRI machine जो है वो इंस्टॉल करने के लिए?